इस लेक्चर के अंदर मैं आपको साइकिट लर्न के थ्रू डेटा क्लीनिंग के कॉन्सेप्ट को समझाने वाला हूँ और उसमें भी जो पहला पॉइंट है मिसिंग वैल्यूज़ को डील करना, हम उसको देखेंगे। साइकिट लर्न क्यों यूज़ कर रहे हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे और जितने भी हमारे लेक्चर्स के कोड्स होंगे या आपको फ्री में अवेलेबल भी होंगे। आपसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि कॉन्सेप्ट्स को ज़रूर समझिएगा। मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ, ये स्क्रीन आपके सामने आ रही है। अब हमारे पास आपको पता है कि जितना भी डेटा हमने यहाँ पे देखा है सारे का सारा आपके पास अवेलेबल होगा, जितने भी कोड्स यहाँ पे होंगे। So don't worry about anything, just look कि हम क्या करते हैं। विजुअल स्टूडियो कोड को मैं ओपन करता हूँ और ये इस तरीके से आपके पास पूरे की पूरी जो हमारी नोटबुक है वो कुछ इस तरीके से आपके पास जो है वो आ जाएगी, ठीक है। सो यहाँ पे Machine Learning के अंदर ही मैं एक नया फोल्डर बनाने लगा हूँ, ठीक है, और इसको ज़ीरो वन अंडरस्कोर डेटा, बल्कि फोल्डर की बजाय हम यहीं पे कंटिन्यू करते हैं zero two underscore missing values dot I P Y N B, ठीक है जी। तो हमने दूसरी नोटबुक बनाई missing values dot I P Y N B, ये सारे के सारा गिटहब पे आपको अवेलेबल होगी चीज़। ये वाली नोटबुक बनाते साथ ही हमने लाइब्रेरी यूज़ करनी है साइकिट लर्न, जिसके बारे में मैंने अच्छे तरीके से बता दिया। पिछले लेक्चर में मैंने आपको python Machine Learning की जो कोंडा एनवायरनमेंट है वो भी बता दिया, किस तरीके से आपने चीज़ों को इंस्टॉल करना है वो भी हमने देख लिया। अब हम पहली नोटबुक बनाएंगे how to deal, या मैं इसको सीधा लिख देता हूँ डीलिंग विथ मिसिंग वैल्यूज़, ठीक है। और इसके लिए अगर आप codanics डॉट कॉम पे जाएंगे तो हमारा ब्लॉग है कि मिसिंग वैल्यूज़ के रोल है, तो आप वो ब्लॉग पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि मिसिंग वैल्यू क्यों ज़रूरी है। अगर किसी के पास वो लिंक पड़ा हुआ तो प्लीज़ चैट में डाल दें, वरना मैं इसको आपको जो है वो लिंक जो है वो प्रोवाइड कर दूंगा at the end of this lecture. So missing values को कैसे हम देखते हैं और क्यों देखते हैं उसके ऊपर डायरेक्टली हम जाते हैं। हमारे पास पहला काम होता है कि हमने डेटा को लोड करना है। सो उसके लिए हम करते हैं इंपोर्ट लाइब्रेरीज। लाइब्रेरीज कौन कौन सी करनी है मैं आपको बारी बारी बताऊंगा और इन लाइब्रेरीज को आपने गौर से देखना है। Import pandas as P D as usual, import numpy as N P as usual, and then import matplotlib dot pyplot as P L T and then import seaborn as C N S N S. और हमने क्या करना है इसके बाद जब साइकिट लर्न को इंपोर्ट करना है तो मैं वहीं पे आपको बताऊंगा कि कैसे और क्यों इंपोर्ट करना है, कौन कौन सी चीज़ों को। सो हम दूसरे स्टेप पे जाते हैं, यहाँ पे करते हैं जी डेटा लोड लोड द डेटा, और पहले मैं एग्जांपल में टाइटैनिक डेटा लूँगा, फिर हम आहिस्ता आहिस्ता एडवांस डेटा लेवल पे चलते जाएंगे। पहले कॉन्सेप्ट समझें, ये हर किस्म के डेटा सेट पे वैलिड बैठेगा। सो, सबसे पहले data is equal to S N S dot load data set, और यहाँ पे टाइटैनिक या कोई और डेटा हम ले सकते हैं, और मैं टाइटैनिक के डेटा पे जाता हूँ because it has missing values inside, ठीक है, और डी एफ डॉट हेड करके डेटा को देख लेते हैं। ये बेसिक प्रोग्रामिंग है जो ऑलरेडी हमने की हुई है। अब अक्सर लोगों का क्वेश्चन ये है कि ये टाइटैनिक का डेटा मुझे दे दें। भाई मैंने नहीं ये डेटा बनाया, ना मेरे पास है। ये S N S dot load data set जब आप लिखते हैं तो ये ऑटोमेटिकली सी बॉर्न की लाइब्रेरी के थ्रू आपके पास आ जाता है। जो लोग आज पहली दफ़ा मुझे सुन रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि पिछले लेक्चर ज़रूर देख लें। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने कोड और लिंक दिए हुए हैं सारे, आप वहाँ पे जाके हमारे कोर्स को ज्वाइन करें और पिछले लेक्चर्स को समझें ताकि आपको पिछले कॉन्सेप्ट समझ आएँ, लाइब्रेरीज कैसे इंस्टॉल की हैं, इंस्टॉलेशन का मैंने तरीका कैसे बताया, सो ऑन एंड सो फोर्थ। ठीक है, यहाँ से आगे चलने के लिए आपको थोड़ा बहुत python का नॉलेज होना ज़रूरी है। स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं कि ये मैंने इस तरीके से हमारे पास S N S dot load data set और टाइटैनिक जो है वो हमारे पास इस तरीके से हमने लोड कर लिया। अब इसकी एक और बात यहाँ पे आपको एक अच्छे वाले बता देता हूँ। अगर आप आ, के पास जो हमारी codanics के प्लेटफॉर्म के ऊपर हमने रिसेंटली स्टैटिस्टिक्स की बुक जो है वो डाली है, वहाँ पे ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने बहुत अच्छे तरीके से बताए हैं। codanics की वेबसाइट पे जाएँ आप, बुक पे जाके ए बी सी ऑफ स्टैटिस्टिक्स पे आप क्लिक करें तो आपके पास हमारी बुक ओपन हो जाएगी। और अगर आप गौर करें, मैंने आउटलायर्स एंड मिसिंग वैल्यूज़ का एक सेपरेट चैप्टर बनाया है। यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने आउटलायर्स का डेटा आ गया और राइट साइड पे मिसिंग वैल्यूज़ पे क्लिक करेंगे तो ये मिसिंग वैल्यूज़ आ गई। मिसिंग वैल्यूज़ क्यों ज़रूरी हैं, इनका रोल क्या है, और ये मैंने एक स्टोरी भी यहाँ पे पब्लिश की है कि क्यों, किस वजह से मिसिंग वैल्यूज़ ज़रूरी हैं, एंड देन मिसिंग वैल्यूज़ के उल्टे नाम कौन कौन से हैं। तो पहली चीज़, मिसिंग वैल्यूज़ को हम क्या क्या बोल सकते हैं, हम इनको नॉट अवेलेबल भी बोलते हैं, ठीक है। इनका एक और उल्टा नाम है नैन के नाम से, नन यानी कि नॉट अ नंबर भी नहीं बोला जाता है, नल भी बोला जाता है, अनडिफाइंड भी बोला जाता है, ब्लैंक या एम्प्टी वैल्यूज़ भी बोला जाता है, प्लेस होल्डर वैल्यूज़ भी बोला जाता है, ठीक है। और अक्सर औकात इनको सेंटिनल वैल्यूज़ भी बोला जाता है या डमी डेटा भी बोला जाता है, और या हम इसे मिसिंग डेटा भी बोल सकते हैं। There are many other names of it. तो अगर कुछ मिस हो गए हैं या आपको लगता है कि हम ये नहीं बोलते तो आप ना बोलें, आप नॉट अ नंबर और नॉट एन ए एन या नल, ये तीन नंबर नाम याद रखें। नल वैल्यूज़, मिसिंग वैल्यूज़ या नैन वैल्यूज़ इनको बोला जाता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अच्छा, अब हम आइडेंटिफाई कैसे करते हैं? सबसे पहली चीज़ मिसिंग वैल्यू को। पहला कॉन्सेप्ट ये होगा कि हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। अगर आप चेक करें तो हम विजुअली इंस्पेक्ट कर सकते हैं कि मिसिंग वैल्यूज़ को कैसे हम चेक करेंगे। तो ये मेरे पास कोड पड़ा हुआ है, मिसिंग वैल्यूज़ को किस तरीके से हम चेक करते हैं। मैं इस कोड को कॉपी करता हूँ, ये ऑलरेडी आपके पास अवेलेबल है जो मैंने लिंक बताया, मैं इसको यहाँ पे पेस्ट करता हूँ।
यहाँ पे मैंने पेस्ट किया तो आप देख सकते हैं कि लाइब्रेरीज ये वाली इंपोर्ट करनी है चार की चार, और फिर हमने डेटा यहाँ से इंपोर्ट करना विच ऑलरेडी डेट, और ये आप एक फिगर बनाएंगे तो आपके पास पूरी की पूरी क्या उसे बोलते हैं डेटा जो है वो आ जाएगा। मैंने इसको डी एफ के इक्वल रखा था, हम इसको डेटा बोल देते हैं because I am calling this as a data object, और डेटा के नाम से इसे याद रखते हैं। सो, अगर मैं ये सारी की सारी रन करता हूँ तो इसको क्लिक करता हूँ तो मेरे पास एक प्लॉट आएगा, और ये प्लॉट मुझे बता रहा है कि जहाँ पे ये वाइट स्पेसेस हैं लाइट कलर की, ये सारी मिसिंग वैल्यूज़ हैं। ये हमारे सारे कॉलम्स हैं, सर्वाइव्ड का column, P class, sex, age, sibling, spouse, parch या parent children, fare, embarked, class, who, adult male, deck, embark town, alive, alone, ठीक है। तो ये मेरे पास कुछ इस तरीके से प्लॉट आ गया। अब आप अगर आप गौर करें एज के कॉलम में मिसिंग वैल्यूज़ हैं, हमारे पास एम्बार्क्ड के कॉलम में, एम्बार्क्ड टाउन के कॉलम में और डेक के कॉलम में है, ठीक है। सो ये हमारे पास मिसिंग वैल्यूज़ हैं। अब अगली चीज़ हम किस तरीके से देख सकते हैं मिसिंग वैल्यूज़ को, हम अपने पास डिफरेंट किस्म के स-, अ, जो कोड्स हैं उन्हें यूज़ करके भी देख सकते हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पे मैं यहाँ से ये वाला कोड कॉपी करता हूँ, और दूसरा तरीका मिसिंग वैल्यूज़ को फाइंड आउट करने का ये है कि आप सारा डेटा लोड करें, क्योंकि हमने पहले कर लिया है, तो मैं अगर इसको ना भी लिखूँ तो it's fine, but I will just go through like this. फिर हम क्या करते हैं, missing values in each column निकालने के लिए आप data dot is null dot sum ये वाली वैल्यू लिखेंगे तो आपके पास पूरे के पूरी मिसिंग वैल्यूज़ आ जाएंगी। अब मैं आपको बताता हूँ ये कैसे हम फाइंड आउट करते हैं। सो, यहाँ पे अगर मैं डेटा लिखूँ डॉट इज नल लिखूँ तो ये क्या करेगा, ये मुझे इस तरीके से मिसिंग वैल्यूज़ पकड़ा देगा ट्रू और फॉल्स की थ्रू, कि जहाँ जहाँ पे मिसिंग वैल्यूज़ है वहाँ पे ट्रू आ जाएगा, जहाँ पे नहीं है वहाँ पे फॉल्स। मैं चाहता हूँ कि ये सारे का सारा मेरे पास सम होके आ जाए। So it's showing me number of missing values in whole data set. तो अगर टोटल डेटा की बात करें तो डेटा डॉट इन्फो की कमांड से हमारे पास टोटल डेटा जो है वो आ रहा है, विच इज़ 891, ठीक है। हमारे पिछले लेक्चर्स के अंदर मैंने सारी चीज़ें आपको बताई हुई हैं। तो आप यहाँ से भी मिसिंग वैल्यूज़ देख सकते हैं। नॉन नल वैल्यूज़ का मतलब है कि ये टोटल वैल्यूज़ हैं 714 जो है नॉन नल हैं, इसका मतलब जो नल होंगी वो इसके उल्ट होंगी, आठ सौ इक्यानवे माइनस सात सौ चौदह विच इज़ 177, ठीक है। सो ये एक तरीका है हमारे पास मिसिंग वैल्यूज़ को देखने का। अगर आप इसके बाद डॉट सॉर्ट वैल्यूज़ लिख दें और डिसेंडिंग को यहाँ पे आप असेंडिंग को फॉल्स कर दें तो ये सारे का सारा आपके पास ऐसे आ जाएगा कि सबसे ज़्यादा किस कॉलम में मिसिंग वैल्यूज़ हैं, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर ज़ीरो वाली स्टार्ट हो जाएंगी। हमें पता है कि यहाँ पे चार ऐसे कॉलम हैं जहाँ पे मिसिंग वैल्यूज़ ज़्यादा हैं, ठीक है, मिसिंग वैल्यूज़ हैं। पहले वाले में बहुत ज़्यादा हैं, फिर एज का कॉलम है, फिर हमारे पास एम्बार्क्ड का है। लेकिन अगर मैंने काउंट ऐसे करना है कि इसकी परसेंटेज मेरे पास आए तो मैं क्या करूँगा, सेम वाला कोड कॉपी करूँगा, यहाँ पे पेस्ट करूँगा, और फिर अब परसेंटेज के लिए मैं क्या करूँगा, ये जो मैंने कोड दिया हुआ है आप इसी को देख सकते हैं, divided by length multiplied by 2।
divided by length of that data multiplied by 100, sorry not 2, तो ये मेरे पास परसेंटेज में आ गया। अब आप चेक करें कि 19% वैल्यूज़ एज की हैं हमारे पास मिसिंग और 77% हमारे पास डेक की हैं, ठीक है। लेकिन आप देख रहे होंगे कि ये कितने ही डेसिमल पॉइंट्स आ गए हैं और यहाँ पे हमारे पास परसेंटेज भी उल्टा आ रही है। तो पहला काम हम ये करते हैं, इन, इन सभी के इर्द गिर्द ब्रैकेट लगा देते हैं, ठीक है। सिलेक्ट करके मैंने ब्रैकेट लगा दी। अब मैं क्या करता हूँ, dot ascending dot sort order, sorry sort values ascending false. अब अगर आप देखें तो ये ऊपर से नीचे की बेस पे जा रहा है मेरे पास, लेकिन still I have more number of values here. तो इसके लिए हम कौन सा फंक्शन यूज करते हैं, राउंडिंग ऑफ का, ठीक है। सो मैं यहाँ पे इनके इर्द गिर्द दोबारा लिखता हूँ, कोई, कोई भी चीज़ मैं इसके इर्द गिर्द भी लगा सकता हूँ राउंडिंग ऑफ, यानी कि यहाँ पे भी मैं ब्रैकेट लगा के राउंडिंग ऑफ लगा सकता हूँ, लाइक I did here. अगर आप गौर करें तो इसके बाद इस तरीके से, यानी कि ये पूरे का पूरा लिख के और इसके आगे कॉमा लगा के 2 लिख दिया था मैंने। So I can do that one as well. For example मैं यहाँ पे इसके पीछे लिखता हूँ राउंड, राउंड लिखने के बाद मैं इसे 2 डेसिमल पॉइंट्स तक लाना चाहता हूँ, लाइक दिस। तो ये 2 डेसिमल पॉइंट्स तक आ गई। अगर मैं चाहूँ तो इसको 3 डेसिमल पॉइंट तक ले आऊँ, अगर मैं चाहूँ तो 4 डेसिमल पॉइंट्स तक ले आऊँ। डेसिमल प्लेसेस का आपको पता है ना, ये 4 डेसिमल प्लेसेस हैं हमारे पास। अगर 2 तक रखेंगे तो ये ऑटोमेटिकली कंप्यूटर इसे राउंड ऑफ कर रहा है, so I don't need to round it off, ठीक है। So this is how you can actually take the percentage. जब आप गौर करें 3 इधर को राउंड ऑफ होगा तो ये 5 ही रहेगा, 5 इधर होगा तो ये 7 हो जाएगा। So I don't need to do that, it's automatically doing. So ये दो चीज़ें मैंने इसी कोड के अंदर समाई हैं। मैं इसको रन करता हूँ। रन करने के बाद आप गौर करें आपके पास सारी चीज़ें राउंड ऑफ हो जाएंगी। राउंड ऑफ होने के बाद आपके पास प्रिंट के बाद ये वाली चीज़ भी आ रही है कि मिसिंग वैल्यूज़ की परसेंटेज कितनी है और मिसिंग वैल्यूज़ ईच कॉलम के अंदर कितनी है। So this is the second method to find missing values, कि आपकी मिसिंग वैल्यूज़ कैसे आपके पास आ रही हैं। देन आपके पास आता है there is an, there is a library called M S N O matrix, ठीक है, ये भी आप बना सकते हैं एम एस एन ओ, ठीक है, इसको हम मिसिंग नंबर भी बोलते हैं, ठीक है। और इस तरीके से भी आपके पास सेम वही प्लॉट बनता है। You can install this M S N O library और इसको मिसिंग नो नंबर वैल्यू बोलते हैं, मिसिंग नो इसको बोल सकते हैं आप लाइब्रेरी को। आप ये भी इंस्टॉल करके पिप इंस्टॉल के साथ इसे भी ट्राई कर सकते हैं। It will give you this kind of matrix as well, जो हमने पहले ही बना लिया था मैटप्लॉटलिब को यूज़ करके, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। सो ये सेम मैट्रिक्स देती है, you don't need to worry, अगर आपने एक बना लिया तो दैट्स इनफ। हमारा मेन मकसद है हमें पता हो कि मिसिंग वैल्यूज़ कितनी है। अच्छा, अब आप गौर करें, मैंने यहीं पे बताया हुआ है कि मिसिंग वैल्यूज़ हैंडल करना क्यों इतना अहम है।
और हम किस वजह से और कैसे मिसिंग वैल्यूज़ को हैंडल करते हैं। तो यहाँ पे अगर गौर करें, मैंने आपको बताया कि ये मॉडल की एक्यूरेसी पे गहरा असर डालती है मिसिंग वैल्यूज़। डेटा की मेयारी पर सवाल, यानी कि आप मेयार को चेक करने के लिए मिसिंग वैल्यूज़ को पहले देखते हैं कितनी मिसिंग वैल्यूज़ का डेटा इसने इंप्यूट किया। एंड then मॉडल ट्रेनिंग का जो वक्त है वो भी बढ़ जाता है अगर आपकी मिसिंग वैल्यूज़ जो हैं वो इम्प्यूट ना हों। तो अगर ना हो तो क्या होता है, मॉडल की एक्यूरेसी कम होगी, डेटा का मेयार जो है वो ख़राब होगा तो मॉडल भी ख़राब होगा और ट्रेनिंग के लिए वक्त भी ज़्यादा लगेगा। सो इस वजह से हम इम्प्यूट कर रहे हैं। लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपके पास मिसिंग वैल्यूज़ के और भी काफ़ी रोले हैं। So just go ahead and give it a read. ये जो बुक है इसका लिंक मैंने आपको बता दिया, codanics की वेबसाइट पे जाके ऊपर टॉप पे आपके पास बुक्स के ऊपर क्लिक करने के बाद ये लिंक आपके पास आ जाएगा। सो, अब हैंडल कैसे करना है? पहली चीज़ ये है कि मौजूदा डेटा सोर्स से फिर दोबारा से डेटा हासिल कर लें। पहली चीज़ ये कि जो मिसिंग वैल्यूज़ जितनी आपके पास आ रही हैं ना, वो जिसने डेटा कलेक्ट किया अगर पॉसिबल है तो डेटा दोबारा से ही मिसिंग वैल्यूज़ वाले लोगों का दोबारा से डेटा ले लें। अगर वो लोगों का नहीं है, एक्सपेरिमेंट्स का है, तो कोशिश करें दोबारा से एक्सपेरिमेंट करें। रिसोर्सेज लगेंगे, पैसे लगेंगे, लेकिन that is the best way to handle missing values. ठीक है, अब पिछले लेक्चर्स के अंदर मैं अक्सर औकात आपको बताता आया हूँ कि there are computational way to impute missing values, लेकिन बेस्ट एक्यूरेसी के लिए मिसिंग वैल्यूज़ का वहीं से इम्प्यूट करना ज़रूरी है जहाँ से आप मिस कर गए हैं। यानी कि अगर किसी बंदे की एज मिसिंग है तो उसको फ़ोन करके पूछें या उनके घर वालों को पूछें कि एज इसकी कितनी थी। ठीक है, so that's how you can actually impute the missing values. तो पहला तरीका क्या है कि जहाँ से डेटा लिया है वहीं से मिसिंग वैल्यूज़ का पता करें। Second one is mean, median या मॉड से डेटा को इम्प्यूट कर लें। ठीक है, यानी कि आप मीन से, मीडियन से या मॉड से डेटा को इम्प्यूट कर लें। ठीक है, और फिर चलते हैं तीसरी की बेस पे। तीसरा जो हमारे पास मेथड है मिसिंग वैल्यूज़ को हैंडल करने का, मीन मीडियन मॉड के बाद आप फॉरवर्ड या बैकवर्ड फिल का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि आप पिछली वैल्यू जो है उसी की बेस पे अगली वैल्यू डाल देते हैं। यानी कि मेरे पास पूरा डेटा आ रहा है, जहां पे मिसिंग वैल्यूज है उससे फॉरवर्ड फिल का मतलब है कि उससे पिछले बंदे से वैल्यू लेके आगे फिल कर दो। ठीक है, बैकवर्ड फिल का मतलब है कि अगले बंदे से वैल्यू लेके पिछले बॉक्स में डाल दो। So this is like forward fill और बैकवर्ड फिल। फिर एक होता है आप दोनों से इंटरपोलेट करते हैं, यानी कि फॉरवर्ड की वैल्यू ली, बैकवर्ड की ली, डिवाइडेड बाय टू कर दिया। So this is also another method to impute missing values. पहली चीज़ आप डेटा से देखें, दूसरी चीज़ मीन मीडियन मॉड से उन्हें रिप्लेस कर दें, तीसरी चीज़ फॉरवर्ड या बैकवर्ड फिल। फिर चौथा हमारे पास क्या आता है, फॉरवर्ड या बैकवर्ड फिल के बाद हम करते हैं के एन एन, यानी कि के नियरेस्ट नेबर यूजर्स, uh, इम्प्यूटर्स का इस्तेमाल। ये है machine learning एल्गोरिथम जो स्पेसिफिकली आपको मिसिंग वैल्यूज इम्प्यूट करके देता है based on your data, based on the patterns in your data. सिर्फ मीन मीडियन मॉड के बेस पे नहीं, ये इम्प्यूट करता है यूजिंग द नेबरिंग एल्गोरिथम्स, जो हम इंशाल्लाह पढ़ने वाले भी हैं। So this is another method जिसके थ्रू आप कर सकते हैं।
फिर आपके पास इससे भी अगला आता है कि आप डीप लर्निंग के एल्गोरिथम यूज़ करें, और Machine Learning या डीप लर्निंग को यूज़ करने के लिए इटरेटिव इम्प्यूटर एक एल्गोरिथम है विच कैन एक्चुअली वर्क, और इसको इनेबल करने के लिए आप एक्सपेरिमेंटल बेस पे जाते हैं, वी विल डू दैट। ये था ये हमारे पास डीप लर्निंग का मेथड। इसके बाद सिंपली क्या है, डिलीट कर दो, उठा के बाहर फेंको, you don't need to impute them, क्योंकि कुछ मिसिंग वैल्यूज ऐसी होती हैं जिनको आप इम्प्यूट कर ही नहीं सकते। कैसे करेंगे इम्प्यूट? कोई आपके पास कोई आइडिया होगा तो आप इम्प्यूट कर सकते हैं ना। So based on those things missing values को आप उठा के बाहर कर देते हैं। और कब और क्यों उठा के बाहर करना है, this is based on some hypothesis. आपने देखना है कि क्या वो पूरे का पूरा कॉलम मेरे लिए इतना इंपॉर्टेंट है या नहीं। अगर वो हल्का फुल्का इंपॉर्टेंट है तो उठा के बाहर कर दें, बहुत इंपॉर्टेंट है then you have to impute those values पिछले मेथड्स यूज़ करके। एक थंब रूल ये होता है कि अगर 80% तक या 70 से ऊपर 100% तक कोई कॉलम में मिसिंग वैल्यूज उठा के बाहर कर दे, ठीक है। लेकिन डिपेंड करता है कि वो मिसिंग वैल्यूज़ आपके डेटा में इंपॉर्टेंट कितनी रखती हैं, इंपॉर्टेंस कितनी रखती हैं। कभी किसी से नहीं पूछना क्या मैं उठा के बाहर कर दूं, you have to think, you are the sole responsible to take this decisions, क्योंकि आप डेटा साइंटिस्ट हो ना, कोई थोड़ी ना है। अगर आप मुझसे कहेंगे कि सर मेरा ये डेटा था, मैंने मिसिंग वैल्यूज उठा के बाहर कर दी, इज इट फाइन? नहीं, नहीं fine, until unless you actually access कि उस कॉलम की वैल्यू कितनी है, वो कॉलम कितना मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। So that's how you have to learn कि डिलीट कब करनी है। तरीका मैं बता दूंगा डिलीट करने का मिसिंग वैल्यूज़ का, but you have to know कि कब, क्यों, किस वजह से करनी है। और एक और तरीका है, लोग कहते हैं कि मैं नहीं करता अभी मिसिंग वैल्यूज़ डिलीट, या मैं इम्प्यूट ही नहीं करनी। तो यहाँ पे मैंने बाकायदा लिखा है, देखिएगा यहाँ पे। अब एक ऐसे स्टूडेंट भी हैं, अक्सर औकात आते हैं, वो कहते हैं कि सर अगर हम ना करें तो, मैंने उसका भी जवाब दिया किताब के अंदर ही, अगर मैं ना हैंडल करूँ तो, मैंने कहा बच्चू जी फिर तो हरगिज़ मॉडल अच्छा काम नहीं करेगा। यही नहीं, अभी और सुनिए क्या क्या मसले हो सकते हैं। अगर हम मिसिंग वैल्यूज़ को नज़रअंदाज कर देते हैं ना, तो हमें जिन मसाइल का सामना है वो उसमें से मॉडल की एक्यूरेसी में कमी आ जाएगी, गलत एनालिसिस होगा कि आप लोगों को बताएंगे कि जी मैंने बहुत अच्छा एनालिसिस किया, वो सबसे गलत होगा, आपका मॉडल ही कंफ्यूज हो जाना है कि यहाँ पे वैल्यू कोई नहीं, मैं क्या डालूँ। फिर बाइसनेस हो जाएगी मॉडल में, यानी कि जिन लोगों का डेटा आपके पास है मॉडल उनकी तरफ फेवरेबल होगा, ठीक है। फिर डेटा का गलत इंटरप्रिटेशन होगी, यानी कि आपका डेटा जो लोगों के पास है वो बहुत गलत इंटरप्रेट करेंगे। फिर स्टोरेज इश्यूज भी आएंगे आपके पास, क्योंकि डेटा आपके पास, तो आपके पास क्या होगा कि मसाइल हो सकते हैं कि सिस्टम में मिसिंग वैल्यूज़ को स्टोर नहीं कर पाते। फॉर एग्जांपल आपके पास रिलेशनल डेटाबेसेस के अंदर अगर आपके पास मिसिंग वैल्यूज़ हैं, sometimes the database doesn't work in a way कि आपका पूरे का पूरा डेटा स्टोर हो जाए, तो मिसिंग वैल्यूज़ वाली वो चीज़ें निकाल देते हैं। So you need to be very actually thinking, you should think about these points beforehand. Data integration के मिसाइल बनेंगे, यानी कि एक में वैल्यू है दूसरे में नहीं है तो इंटीग्रेट कैसे करेंगे। फीचर्स का गलत सेक्शन आपके पास आ जाएगा एंड गलत एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स आएंगे। देन स्ट्रेस और एक्स्ट्रा काम, यानी कि फिर जो एंड पे जाके वापस आना है तो भाई पहले से कर लो ना इंप्यूट। समझ आई बात की? This is why I am going to say कि ये जो चैप्टर है मिसिंग वैल्यूज एंड आउटलायर का, this is too much, very much, जितना भी मैं वेरी वेरी बुरी बुरी लिखा दूँ बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप मिसिंग वैल्यूज़ के बारे में सही से नॉलेज लेना चाहते हैं। तो बेहतरीन तरीका यह होता है पहले ही हैंडल कर लो प्रॉब्लम को, बजाय इसके कि एंड पे जाके दोबारा से आपको कोई वापस भेजे, ठीक है। So you don't need to worry about these things afterwards, इसलिए अभी से इसे हैंडल करते हैं। यहाँ तक समझ आ गई आपको? चलें मैं अपनी स्क्रीन के ऊपर अब आपको बताता हूँ कि मिसिंग वैल्यूज़ के कौन कौन सी चीज़ें जो हैं हम डील करते हैं। मिसिंग वैल्यूज़ के अंदर there are many concepts, many concepts, आपकी सोच दंग रह जाएगी। अब यहाँ पे देखें, मैंने आपको दिखाया कि ये कॉलम 688 मिसिंग वैल्यूज़ लेके बैठा है डेक का, और यहाँ पे सत्तर फीसद वैल्यूज़ हैं। सो मुझे पता है कि डेक का कॉलम इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर मैं डेक के कॉलम को प्रिंट करूं यहाँ पे डी एफ डॉट बल्कि डेटा डॉट हेड करके, यू विल सी कि जनाबे वाला यहाँ पे आपके पास डेक के कॉलम के अंदर डेक क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि आप कौन से डेक पे सवार हैं, ठीक है। जैसे शिप होती है, क्रूज शिप होती है या टाइटैनिक की शिप है, वहाँ पे डेक्स होते हैं, ठीक है। एक डेक, दूसरा, तीसरा, चौथा, मतलब किस डेक पे हैं आप, किस फ्लोर पे हैं बेसिकली। तो अगर उसका डेटा ही नहीं है तो ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कौन किस फ्लोर पे है, मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो मैंने आपको बता दी। और दूसरी बात, 688 वैल्यूज़ को इंप्यूट कैसे करेंगे आप, how can you do that? तो अगर कर भी लेते हैं तो इनका रिजल्ट बेहतर नहीं होगा। सो पहला तरीका ये इसको उठा के बाहर करते हैं, जो मैं ज़्यादा प्रेफर करूंगा, but we can also impute these values, लेकिन उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि कब कौन सा मेथड यूज़ करना है, कब कौन सा करना है। अब हम चलते हैं दूसरी टेक्निक की तरफ। सेकंड वन इज कॉल्ड कि आप ये वाली मिसिंग वैल्यूज़ को मीन मीडियन मॉड के साथ रिप्लेस कर दें, ठीक है। अब देखते हैं मीन मीडियन मॉड कौन सा है। पहला मेथड मैंने आपको बताया था कि आप जो टाइटैनिक का डेटा दोबारा ले लें, भाई वो तो डूब गई ना, टाइटैनिक तो नहीं वापस आनी, तो हम क्या कर सकते हैं, हम पहला मेथड जो है, जो मैंने आपको बताया कि जस्ट अ मिनट, मौजूदा डेटा सेट सोर्स से दोबारा डेटा नहीं मिल सकता भाई, टाइटैनिक डूब गई, काम तमाम। अब मीन मीडियन मॉड से देखते हैं, ठीक है। पहली बात याद रखें, मॉड जो है वो कैटेगोरिकल वेरिएबल को इंप्यूट करने के लिए यूज होता है, मीन और मीडियन यूज होते हैं फॉर न्यूमेरिकल वेरिएबल। चलें जी, अब हम यूज करते हैं एज के कॉलम को इंप्यूट करते हैं यूजिंग मीन, मीडियन और मॉड। और जो तरीका मैंने यहां पे आपको बताया, इफ यू सी, तो आप फिल एन ए वाला मेथड यूज़ करते हैं यूजिंग पांडास लाइब्रेरी। तो पहले पांडास का बताता हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप, अ, साइकिट लर्न को यूज़ करेंगे मीन मीडियन मॉड के लिए। सो मीन से हम करते हैं mean of age to fill age missing values. तो हमने क्या करना है, डेटा यहाँ पे चेक कीजिएगा, डेटा हमारे पास है, ठीक है, और डेटा का एज का कॉलम आपने बता देना है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ age is equal to, is equal to आप लगाते हैं, एंड देन अगेन आपने वही चीज़ लिखनी है। ये मैं आपको तुक्के बता रहा हूँ, जिसे हम तुक्के बोलते हैं बेसिकली, ठीक है। तो ये डेटा दोनों साइडों पे सेम आ गया। अब राइट साइड वाले पे आपने एक एक्सटेंशन लगानी है dot fill, dot fill N A. Fill N A का मतलब ये है कि फिल करो नल वैल्यूज़ को या नॉट अवेलेबल वैल्यूज़ को, किस तरीके से वो आपने ब्रैकेट में बताना है। मीन से करनी है, मीडियन से करनी है, मॉड से करनी है, किस तरीके से करनी है। तो पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि डेटा को जब आप मीन से करेंगे रिप्लेस, तो मैंने आपको पिछले लेक्चर्स के अंदर बताया है कि अपनी वैल्यूज़ जो हैं मीन से जब आप रिप्लेस करते हैं तो वो एक खिंचाव आ जाता है मीन के अंदर आउटलायर्स की वजह से। यानी कि 80 साल का जो डेटा होगा ना बाबे का, जो 80 साल वाले बुजुर्ग हैं, वो अपनी तरफ खींचेंगे मिसिंग वैल्यूज़ को, मीन को। अब इसकी एग्जांपल मैं ऐसे देता हूँ, अगर मैं डी एफ के अंदर एज का डॉट मीन लूँ तो वो क्या होगा, बल्कि डेटा है नॉट डी एफ, इसका मीन है जी 29, ठीक है। अब मैं इसी का मीडियन लेता हूँ, डेटा के अंदर एज, और इसको हम लेते हैं जनाब मीडियन। अब देखें ये है उनतीस इशारिया छः नौ, और अगर मैं इसको राउंड ऑफ भी करूं दो में, तो हम ये कह सकते हैं कि ये हमारे पास उनतीस इशारिया सात है, ठीक है। मैंने इसको राउंड कर लिया तो ये आप देखें मैंने जब 2 किया था ये 7 इस वजह से आ रहा है क्योंकि ये two, uh, twenty nine point seven zero है, ठीक है। सो इस वजह से यहाँ पे 7 आ रहा है, it should be twenty nine point seven zero. Okay, so ये हमारे पास मीडियन आ रहा है 28 और ये आ रहा है हमारे पास 29। सो आई वुड सजेस्ट, क्योंकि मीडियन जो है ये आउटलायर से ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं लेता, इस वजह से मैं मीडियन यूज़ करूँगा। अगर आपको नहीं पता तो आप क्या करेंगे, सॉरी मेरा ये स्क्रीन आपके साथ शेयर नहीं हो रही थी। सो यहाँ पे अगर आप गौर करें तो मैंने राउंड ऑफ किया यहाँ पे और मीन जो है वो मेरे पास आ गया, यहाँ पे मीडियन आ गया। अगर आप देखें मीन मेरे पास इस वक्त आ रहा है 29.7, मीडियन आ रहा है 28, क्योंकि मीडियन जो है वो कम इफेक्टेड होता है फॉर ड्यू टू आउटलायर्स, तो इस वजह से हम इसके साथ ज़्यादा रिप्लेस करते हैं वैल्यूज़ को एज़ कंपेयर टू मीन, ठीक है। ये मैंने पिछले लेक्चर्स में भी आपको बताया। लेकिन आपने अगर मीन के साथ करना है तो आप ये वाला फार्मूला लिखेंगे जो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अगर मीडियन के साथ करना है तो यहाँ पे सिर्फ मीडियन लिख देंगे, सिंपल। सो ये आपकी वैल्यूज़ इंप्यूट हो जाएंगी। अब अगर आप दोबारा से चेक करें कि आपके डेटा के अंदर मिसिंग वैल्यूज़ हैं कि नहीं, is null dot sum sort values, तो चेक करें जी सिर्फ तीन कॉलम रह गए, हमने एज वाला इंप्यूट कर लिया यूजिंग मीडियन। अगर आपने मीन से करना है तो यहाँ पे मीन लिख देंगे, ये मैंने आपको पहले बता दिया, ठीक है। So this is how you can actually impute the mean and median. अब आप चेक करें मेरे पास डेक का कॉलम अभी भी मौजूद है। So I can actually impute this value as well, otherwise I can also drop this data, ठीक है। सो आपने अगर इसको ड्रॉप करना है, you can use something called drop dec column अगर हमने करना है तो उसके लिए आप सिंपली क्या कर सकते हैं, डेटा डॉट ड्रॉप, जो कॉलम आपने रिमूव करना है डेक का उसका नाम, एक्सिस वन, वन क्यों लिखते हैं हम, वो इस वजह से लिखते हैं ऊपर से नीचे जब कॉलम आता है तो इसको एक्सिस वन होता है, जीरो एक्सिस होता है जब आप रोज को डिस्कस कर रहे हैं, वन एक्सिस ऊपर से नीचे होता है, ठीक है। सो इस वजह से जब आप कॉलम्स को डिस्कस करेंगे you will write one. In place true का मतलब है कि डेटा के अंदर ये वाली चेंज एम्बेड कर दो, इन प्लेस ट्रू, ठीक है। सो यहाँ पे मैं इसको रन करता हूँ, नाउ यू विल सी, मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ तो डेक साहब रिमूव हो गए, ठीक है। अब मेरे पास एम्बार्क्ड एंड एम्बार्क्ड टाउन की वैल्यूज बची हैं। So because this column is data dot head अगर मैं करूं, क्योंकि एम्बार्क्ड और एम्बार्क्ड टाउन सेम कॉलम है, साउथहैम्पटन है और उसकी एब्रीवेशन है, शेरबर्ग है तो उसकी एब्रीवेशन है। सो आई नो कि ये दोनों जो मेरे पास चीज़ें हैं ये दोनों हैं नॉन न्यूमेरिकल या कैटेगोरिकल, तो इस वजह से मैं इनको मॉड के साथ रिप्लेस करूंगा। So replacing embark missing values with mod, ठीक है। सो उसके लिए वही चीज़ आप डेटा एम्बार्क टाउन और उसका मॉड देख सकते हैं क्या है। मैं इसको रन करता हूँ, चेक करें जी मेरे पास मॉड आया है साउथहैम्पटन, ठीक है। अब इससे भी आगे जहान और हैं, अगर मैं वन लिखता हूँ, it's giving me error, just a minute, Southampton zero mod इसका जो है मेरे पास आया Southampton. So I would just say कि जनाब मेरे पास साउथहैम्पटन जो है वो आ चुका है, क्योंकि अगर आपके पास, अ, सिमिलर वैल्यूज़ किसी और भी कॉलम की होती और किसी और भी वैल्यूज़ की होती तो वो आपके पास आ जाती। इसका एक और तरीका होता है डेटा के अंदर, डेटा के अंदर एम्बार्क टाउन का वैल्यू काउंट देख लो। सो साउथहैम्पटन जो है एक ऐसी जगह है जहाँ से 644 लोग आए हैं।
That is why we can replace the missing values with mod और उनकी जगह पे साउथहैम्पटन आ जाएगा, ठीक है। सो मैं यहाँ पे रिप्लेस करता हूँ उसे दोबारा से, इज़ इक्वल टू, यहाँ पे मैं लिख दूंगा data embark town fill N A, वही चीज़, और एम्बार्क टाउन के बाद मॉड और ज़ीरो मॉड के साथ उसे रिप्लेस करना। ज़ीरो का मतलब पहला मॉड, क्योंकि एक ही है मॉड तो यहाँ पे ज़ीरो की ज़रूरत नहीं है, but I am going to do that. मैं इसको इम्प्यूट करता हूँ, अब चेक कीजिएगा, मैं दोबारा से रन करता हूँ इसको, सर्वाइव्ड, अब हम-, हमारे पास सॉरी एम्बार्क टाउन चला गया नीचे, एम्बार्क्ड रह गया। तो मैं सेम चीज़ एम्बार्क्ड पे भी लगाऊंगा, डेटा के अंदर एम्बार्क्ड के अंदर जो मिसिंग वैल्यूज है उसको भी मॉड के साथ रिप्लेस कर दो, and now all the missing values have been fulfilled. ठीक हो गया जी, यहाँ तक आपको समझ आ गई मिसिंग वैल्यूज़ को इंप्यूट करने का तरीके जो मैंने अभी आपको बताए हैं, जिसमें मीन मीडियन मॉड बताया। लेकिन रुको ज़रा, सब्र करो, we can also impute using S K learn. S K learn के साथ कैसे इंप्यूट करना है, तो मैं दोबारा से डेटा डाउनलोड करूंगा, ठीक है, और उसके ऊपर एस के लर्न के डिफरेंट एल्गोरिथम्स हम यूज़ करेंगे। अगर आपको कोड नहीं मिलेगा तो वो कोड मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, अगर आप देखें तो मिसिंग वैल्यूज़ को मीन, ये मैंने बताया पांडास का तरीका, फिर ये वाला जो है मीडियन का, फिर ये मॉड का, ये हमने तीनों देख लिए। नाउ वी विल सी कि किस तरीके से हम, अ, उसको यूज़ करते हैं एस के लर्न की लाइब्रेरी को, ठीक है। So now first we will import, import libraries, जिसमें obviously pandas dot pandas as P D, NumPy as N P और seaborn as S N S कर लेते हैं, मैटप्लॉटलिब अभी रहने देते हैं यहाँ पे। From S K learn dot pre processing import, नहीं not label encoder, it was, let me think, simple imputer, imputer, wait a minute, dot, यहाँ पे उसकी क्लास क्या थी, let me see, impute, impute के बाद यहाँ पे आप सॉरी इंप्यूट, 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 यहाँ पे आप इंप्यूट के बाद सिंपल इंप्यूटर भी कर सकते हैं, and there are many other imputers as well. और ये दिखाने के लिए मैं आपको लेके चलता हूँ एस के लर्न की लाइब्रेरी के ऊपर, और ये मैंने खुद से कोड नहीं बनाया, ये जारी बात है एस के लर्न के ऊपर ये कोड अवेलेबल है। आप उनकी गाइड अगर आपने पढ़ी हुई है तो आपको याद होगा कि वहाँ पे, अ, आपके सामने ये आ जाएगी चीज़। यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ imputer simply. So search bar में करने के बाद होपफुली आपके पास रिजल्ट्स आ जाएंगे विद इन अ सेकेंड। तो ये हैं जी जनाब हमारे पास iterative imputer, K N N imputer, missing indicator, simple imputer and pre processing data, imputation of missing values. ये रहा जी। सो आपके पास यूनिवेरिएट वर्सेस मल्टीवेरिएट इम्प्यूटेशन है। यूनिवेरिएट का मतलब है कि एक कॉलम के अंदर रह के करना, इसको बोलते हैं सिंपल इम्प्यूटर। जो हम यूज़ करेंगे वो इसके लिए करेंगे। और फिर हमारे पास एक और इसी के अंदर ही यूज़ होती है जिसको हम सिंपल इम्प्यूटर विद डिफरेंट किस्म के जो स्पार्स मैट्रिसेस की बेस पे करते हैं, but I am not going to show you that in detail. अभी के लिए सिंपल इम्प्यूटर को यूज़ करेंगे और यहाँ पे स्ट्रेटजी लिख देंगे, ठीक है। And then we will see कि किस तरीके से इसको इम्प्यूट किया जाता है। मैं यहाँ पे सिंपल इम्प्यूटर को लेके आता हूँ and then we will load the data. तो मैं डी एफ लिखूंगा इस दफ़ा ताकि मेरे पास टाइटैनिक का डेटा जो है वो आ जाए। तो डी एफ डॉट हेड, ये हमारे पास डेटा आ गया। हमने इम्प्यूट करना है एज के कॉलम को। So impute age column using simple imputer from S K learn. So हमने एस के लर्न को यूज़ करना है टू इम्प्यूट वैल्यूज़, ठीक है। सो हमने यहीं पे बता दिया कि इम्प्यूटर हमारा कौन सा है। सिंपल इम्प्यूटर हमने यूज़ करना है, स्ट्रेटजी हमने रखनी है मीन की। तो सबसे पहले आपने ये चीज़ कॉल करनी है, ये चीज़ कॉल करनी है लाइक दिस, ठीक है। आप सेपरेटली भी कर सकते हैं बट I would prefer कि आप इस तरीके से इन चीज़ों को यहाँ पे लेके आएँ। अब हमारे पास इम्प्यूटर आ गया। Now you have to fit that. For example ये डी एफ डॉट एज का कॉलम है और इम्प्यूटर डॉट फिट ट्रांसफॉर्म आपने लिखना है। फिट ट्रांसफॉर्म क्या करता है, ये फिट करता है वो वाला मॉडल, ये machine learning स्ट्रेटजी है साइकिट लर्न के थ्रू, और आपने डॉट फिट ट्रांसफॉर्म लिखना है कि एज के कॉलम के ऊपर यूजिंग मीडियन हमारे पास वैल्यूज जो हैं वो ट्रांसफॉर्म हो जाए, ठीक है। And this is how you can actually see कि आपके पास जितनी भी वैल्यूज थी, अगर मैं यहाँ पे पहले रन करूँ, बल्कि इसके नीचे रन करता हूँ, D F dot is null dot sum और असेंडिंग फॉल्स, ये आप देखें एज की 177 वैल्यूज़ हैं। अब हम देखते हैं इसको रन करके, रन अगेन, इम्प्यूट होगी। सो ये दो लाइनों के अंदर ये इस तरीके से इम्प्यूट हो जाएगा, ठीक है। स्ट्रेटजी हमने मीडियन की यूज़ की है। अब मैं दोबारा से अगर ये वाला कोड रन करूंगा तो हमारे पास दोबारा से मिसिंग वैल्यूज़ आ जाएंगी। ये हो गया था मीडियन का, मीन अगर लिखेंगे तो ये मीन के साथ भी हो जाएगा, ये मैंने मीन के साथ कर दिया, ठीक है, वो दोबारा गायब हो गई। And if I run this again, तो ये मेरे पास डेटा दोबारा आ गया मिसिंग वैल्यूज़ के साथ। मैंने इसको रन किया, ये मिसिंग वैल्यूज़ आ गई। अब दोबारा से अगर मैं मीन वाली को रन करता हूँ तो मेरे पास समथिंग लाइक दिस, ये मिसिंग वैल्यूज़ अपडेट हो गई। So this is one of the strategies using simple imputer, ठीक है। सिंपल इम्प्यूटर कहाँ से आया? ये एस के लर्न के इम्प्यूट फंक्शन से आया, which you can see here as a simple imputer, और ये हम यूज कर सकते हैं to actually impute the values. अब ये तो हो गया सिंपल इम्प्यूटर। अब अगली तरफ चलते हैं कि हम एस के लर्न को सिंपल इम्प्यूटर के बजाय हम किस तरीके से मल्टीवेरिएट इम्प्यूटेशन कर सकते हैं। अब सिंपल यूनिवेरिएट इम्प्यूटेशन क्या है, मल्टीवेरिएट इम्प्यूटेशन क्या है, वो मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। डी एफ डॉट अगर मैं हेड करूं तो यहाँ पे चेक करें, आपके पास है एज का कॉलम। अगर आप एज के कॉलम में इम्प्यूटेशन करना चाहते हैं मिसिंग वैल्यूज की बाय ओनली कंसिडरिंग यही एज का ही कॉलम, तो इसको बोलते हैं यूनिवेरिएट इम्प्यूटेशन, यानी कि एक वेरिएबल के अंदर रह के ही इम्प्यूटेशन करना, ठीक है। इसको बोलते हैं यूनिवेरिएट इम्प्यूटेशन। कौन सी imputation? Univariate, which is actually mentioned here, ठीक है। और ये क्या करती है, मिसिंग वैल्यूज को इम्प्यूट करती है by making a computation based on the same variable. अब अगर आप मल्टीवेरिएट इम्प्यूटेशन करना चाहते हैं उसी एक चीज़ की, तो आप क्या करते हैं, जितने भी आपके पास वेरिएबल्स हैं उनके थ्रू आप इम्प्यूटेशन कर रहे होते हैं। इसको बोलते हैं more sophisticated approach to iterative imputer class which models each feature with missing values as a function of other features and uses the estimate for imputation. For example, अगर मैं यहाँ पे देखूं कि ये बंदा बेचारा नहीं बचा, थर्ड क्लास में सफ़र कर रहा था, एक मेल है और एक सिबलिंग स्पाउस था, ज़ीरो पेरेंट चिल्ड्रन, किराया बेचारे ने सात इशारिया दो डॉलर दिया, एस यानी कि साउथहैम्पटन से सफ़र किया, थर्ड क्लास इसकी ऑब्वियसली मैंने बता दिया मैन है, ट्रू है यानी कि ये अडल्ट मेल है, और डेक की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, अलाइव नहीं रहा, एंड फॉल्स है कि अलोन था। अब ये जितने भी वेरिएबल्स हैं अगर मैं सभी को काउंट करके एज इंप्यूट करूं, इसको बोलते हैं मल्टीवेरिएट इम्प्यूटेशन, यानी कि सारे वेरिएबल्स की बेस पे एक को काउंट करना, और उसके लिए आप यूज़ करते हैं ये वाली टेक्निक इटरेटिव इम्प्यूटर के अंदर आप, आप बेसिकली दो कोड आपको लिखने पड़ेंगे, which one we are going to write here, we are going to write both of those here. तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ मल्टीवेरिएट इम्प्यूटेशन। मल्टीवेरिएट इम्प्यूटेशन क्या होगी? सबसे पहले हम ऑब्वियसली डेटा डाउनलोड करते हैं, इसको मैं कहता हूँ S N S dot load data set.
और नाउ यू विल सी कि टाइटैनिक का डेटा हमारे पास आ गया। मैं यहाँ पे मिसिंग वैल्यूज़ को भी देखता हूँ इज़ नल, ताकि आपको एक दफ़ा दिखा सकूँ कि किस तरीके से हमारे पास वैल्यूज़ इंप्यूट हुई हैं। ये हमारे पास मिसिंग वैल्यूज़ थी, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं कोड लिखूंगा फ्रॉम एस के लर्न डॉट एक्सपेरिमेंटल। पहली चीज़ तो ये कि आपने इसको इनेबल करना है, क्योंकि ये बीटा वर्जन है, अभी भी बीटा वर्जन जिसको बोलते हैं, ये एक्सपेरिमेंटल वर्जन है Machine Learning के मॉडल का। तो इस वजह से सबसे पहले आपने इसको एक्टिवेट करना है कि इटरेटिव इम्प्यूटर को इनेबल किया जाए एक्सपेरिमेंटल वर्जन को। फिर आपने क्या करना है, फ्रॉम, अब आपने एस के लर्न से इटरेटिव इम्प्यूटर को कॉल करना है, यानी कि ये वाला एल्गोरिथम आपने कॉल करना है जो क्या करेगा, मल्टीवेरिएट इम्प्यूटेशन करेगा, ठीक है। करने के बाद आपने अब क्या करना है, मल्टीवेरिएट इंप्यूट करना है यूजिंग इटरेटिव इम्प्यूटर। तो इसके लिए इम्प्यूटर आपने यहाँ से बुला लिया जिसको हम इटरेटिव इम्प्यूटर बोलते हैं, and this is how you can actually show like this. और then what you can do, आपने सिंपली वही चीज़ जो इम्प्यूटर पीछे आपने सिंपल इम्प्यूटर लिखा था, आपने यहाँ पे लिखा है इटरेटिव इम्प्यूटर। सिर्फ ये वाली एक चीज़ चेंज होनी है, बाकी सारी की सारी चीज़ें वैसी रहनी है, ठीक है। अब मैं अगर इसको इंप्यूट करूं, इसको रन करता हूं, रन हो गया, ये चेक करें 177 वैल्यूज़ मेरे पास इंप्यूट होके आ गई हैं और वो मल्टीवेरिएट इंप्यूटेशन है। एक और तरीके से आप इसको इंप्यूट कर सकते हैं कि आप यहाँ पे नंबर ऑफ इटरेशन भी बताएं, यानी कि एन, आप नंबर ऑफ इटरेशंस जो है वो भी बताएं, नॉट नियरेस्ट फीचर, मैं यहाँ पे maximum iteration, sorry maximum iteration बताता हूँ, से फॉर एग्जांपल 10, और रैंडम स्टेट भी आप बता सकते हैं, बट 10 या 20 आप इटरेशन रखें। इसको बार बार करेंगे तो आपकी मिसिंग वैल्यूज़ बार बार चेंज भी होती जाएंगी। So this is how you can impute. एक और तरीकाकार ये है कि नंबर ऑफ नियर फीचर्स भी आप बता सकते हैं, एन नियरेस्ट फीचर्स। मैं यहाँ पे कहता हूँ सिर्फ 5 या 2 वेरिएबल की बेस पे, जो सबसे क्लोज 5 वेरिएबल्स हैं उनकी बेस पे इंप्यूट करो। तो मैं यहाँ पे इसे रन करता हूँ, ये मेरे पास जनाब आ गया 177 missing values, and then I will run this, and this is more accurate than univariate. क्यों? क्योंकि ये सारे वेरिएबल्स को आपस में कंसीडर कर रहा है, ठीक है। And this is how you can actually impute using iterative imputer. और ये बेसिकली Machine Learning के साथ आप मल्टीवेरिएट एनालिसिस के थ्रू मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट कर रहे हैं। डन हो गया जी। अब मैं आपको फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड फिल दिखा देता हूँ। फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड फिल क्या करते हैं, forward fill and backward fill, ये भी एक तरीका है इंप्यूट करने का, और ये इस तरीके से होगा। मैं आपको सिर्फ इसको मैं रन करके दिखा देता हूँ। हमारे पास यूजिंग पांडास लाइब्रेरी आप इसको कर सकते हैं। डी एफ हम दोबारा से लेके आते हैं और बल्कि मैं यहाँ से डेटा को रन करता हूँ क्योंकि मेरे पास मिसिंग वैल्यूज़ आ जाएंगी, ये वाली एक सौ सतहत्तर। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे फॉरवर्ड फिल को यूज़ करूँगा, using forward fill. Forward fill के थ्रू आप कैसे एज के कॉलम को impute age column, forward fill कैसे यूज़ होगा, सिंपली आप यहाँ पे मेथड में फॉरवर्ड फिल लिख सकते हैं, ठीक है, और आपकी डी एफ एज इम्प्यूट हो जाएगी। सिंपल मेथड में फॉरवर्ड फिल। मैं इसको रन करता हूँ। अब आपने एक चीज़ पे गौर करनी है जो अक्सर औकात प्रोग्रामर्स गौर नहीं करते जिस पे, वो है कि आप किस तरीके से ये वार्निंग्स को रीड करते हैं। यहाँ पे ये वार्निंग आई और उसने बताया कि फ्यूचर वार्निंग ये कहती है कि आपकी जो भी पांडास की सीरीज़ है ना, उसके ऊपर फिल एन ए लगाने के साथ साथ जब आप मेथड लिखते हैं और उसके अंदर एफ फिल लिखते हैं ना, तो ये हमने चीज़ चेंज कर दी है, अभी ये वाली चीज़ हमने चेंज कर दी है। लेट मी सी, मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। यस, तो अगर आप गौर करें उन्होंने बोला कि ये डेप्रिकेटेड हो गई है। So now you have to use object dot forward fill और दैट्स इट। मतलब ये कि अब आप यूज़ करेंगे dot F fill, that's it, and this will impute your forward fill. मतलब क्या, मैं भी आपको समझाता हूँ कि ये आपने डेटा लोड किया यहाँ पे और ये आपके पास ये डेटा लोड किया, ये आपके पास आ गई D F dot is null, ये आपके पास मिसिंग वैल्यूज आ गई एक सौ सतहत्तर। अब हमने फॉरवर्ड फिल के साथ इंप्यूट करना है इसे, मैं फॉरवर्ड फिल एफ फिल लिख दूंगा, बैकवर्ड फिल करना है तो मैं बी फिल लिख दूंगा, सिंपल, ठीक है। So forward fill and backward fill बहुत आसान हो गया अब, and then you can use this. Click करता हूँ, ये इसने इंप्यूट कर दिया, ये जनाब यहाँ पे इंप्यूट हो गई। और बैकवर्ड फिल से अब इंप्यूट करते हैं, मैं यहाँ से इसे रन करता हूँ, ये आप देख सकते हैं मेरे पास एक सौ सतहत्तर एज की वैल्यूज़ हैं, तो मैं यहाँ पे बी लिखूँगा and that's enough for me. इसको रन करता हूँ बैकवर्ड फिल के थ्रू, ये इंप्यूट होगी सारी की सारी। So forward fill and backward fill आपके पास आ गया। हमारे पास कितने मेथड हो गए अब? हमारे पास हो गए हैं जनाब, पहला तो था मीन मीडियन मॉड वाला, forward fill and backward fill second था हमारे पास, थर्ड बल्कि पहला तो ये था कि आप डेटा से लें, फिर के एन एन इम्प्यूटेशन का इस्तेमाल रह गया, के एन एन इम्प्यूटर नहीं हमने अभी यूज़ किया, ये के नियरेस्ट नेबर की बेस पे करता है और ये भी साइकिट लर्न के अंदर है, तो मैं इसे यहीं पे आपको करके दिखाता हूँ साइकिट लर्न के ऊपर ही। ये हमारे पास डेटा आ गया, ये एक सौ सतहत्तर मिसिंग वैल्यूज़, मैं यहाँ पे लिखता हूँ using K N N imputer, K nearest neighbour algorithm की बेस पे ये करता है, और यहाँ पे मैं करूँगा from S K learn dot imputation या इम्प्यूट, uh, import K N N imputer, और करने के बाद हम यहाँ पे सेम वही चीज़ करते हैं। एज के कॉलम पे हमने सिर्फ इम्प्यूटर चेंज करना है और नियरेस्ट नेबर बताने हैं कि ये फिर नियरेस्ट नेबर्स की बेस पे, पांच नेबर की बेस पे आपको डेटा देगा, एंड दैट्स इट। ये आपके के एन एन इम्प्यूटर हो गया, ठीक है। So forward fill, backward fill, K N N imputer, फिर आपके पास डीप लर्निंग के एल्गोरिथम या Machine Learning का इनेबल इटरेटिव इम्प्यूटर हमने देख लिया, मल्टीवेरिएट का, and then we can also use many other techniques, लेकिन I would say कि ड्रॉप एन ए, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे ड्रॉप एन ए पे तो सारी की सारी मिसिंग वैल्यूज़ की रोज ड्रॉप हो जाएंगी। So you can also drop missing values rows, ठीक है। वो कैसे आपने ड्रॉप करनी है, ये मैं इसको रन करता हूँ, ये यहाँ पे रन करता हूँ, ये जो दो दो वैल्यूज़ है ना एम्बार्क टाउन की और एम्बार्क्ड, अ, इसकी, तो आप इसको ड्रॉप भी कर सकते हैं, सही है। So you can use drop N A function. For example अगर मैं यहाँ पे इसको रन करता हूँ तो मेरे पास दो हैं एम्बार्क्ड की और दो ही मेरे पास यहाँ पे एक सौ सतहत्तर ये और छः सौ अड़सठ ये। मैं सारी की सारी रोज़ को drop rows having missing values, वो भी हम कर सकते हैं। सिंपली आप ड्रॉप एन ए कर दें, दैट्स इट। चेक कीजिएगा आप डेटा अपना। ये मैं यहाँ से कोड उठाता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, एंड हेयर यू गो। सारी की सारी मिसिंग वैल्यूज़ को हमने उठा के बाहर कर दिया, सारी की सारी मिसिंग वैल्यूज़ की रोज़ को, नॉट कॉलम, रोज़। अब आप देखिएगा जो डेटा है आपके पास डी एफ डॉट इन्फो, ये आपको क्या बताता है, लेट्स सी, ये आपको बताता है कि आपकी आठ सौ इक्यानवे नहीं है, अब आपके पास एक सौ बयासी एंट्री है। क्यों? क्योंकि जब आपने डेटा को सारी की सारी ड्रॉप एन ए कर दी ना, तो क्या हुआ, जो छः सौ अठासी डेक थी वो भी गई, एक सौ सतहत्तर ये भी, दो ये, दो ये, ये सारी मिला के आपके पास जितनी वैल्यूज़ थी, ऑब्वियसली कोई डुप्लीकेटेड भी होंगी, उनको आपने निकाल दिया तो आपके पास डेटा सारा शॉर्ट हो गया। तो ये तरीका का ठीक नहीं है, एक डेक का कॉलम पूरा डेटा ले गया। So you need to be very careful when you are dropping rows in missing values. अब जी चलते हैं आज के कंक्लूजन के ऊपर। मिसिंग वैल्यूज़ क्या है, एक बहुत बड़ा चैलेंज है, ठीक है, लेकिन मिसिंग वैल्यूज से गुजरना और इसका तजुर्बा हर बंदे के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप इसका तजुर्बा नहीं लेते तो बेसिकली आप क्या करते हैं, इस चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं कर रहे, और अगर आप इसको एक्सेप्ट करके कोई टेक्निक्स अच्छे तरीके से यूज़ करके अपने मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट कर रहे हैं, that means you are increasing the quality of your data, you are increasing the chances of your model performance in a good way. आप एक्यूरेसी उसकी इंप्रूव कर रहे हैं, एंड एट द एंड आपका डेटा जो है वो ज़्यादा स्टोरेज भी नहीं लेगा, और अच्छे तरीके से जब आप उसे, अ, डिफरेंट किस्म के रिलेशनल डेटाबेस में स्टोर करना चाहेंगे तो everything will be working fine. ये था जी मिसिंग वैल्यूज़ के ऊपर प्रॉपर आपको इन्फॉर्मेशन, होपफुली आपको समझ आई होगी, तरीक़ेकार समझ आए होंगे। अब आप सोच रहे होंगे कौन सा कब यूज़ करना है, इट्स टोटली यू जिसने डिसाइड करना है। ऑब्वियसली मल्टीवेरिएट, अ, एनालिसिस के थ्रू जब हम इम्प्यूट करते हैं वो सबसे बेहतरीन तरीका होता है, लेकिन कीप इन माइंड उन्होंने साथ में लिखा है एक्सपेरिमेंटल है, सो यू वो अगर ख़ुद से कह रहे हैं कि ये एक्सपेरिमेंटल टेक्निक है डोंट यूज़ इट, ठीक है। लेकिन मीन, मीडियन, मॉड और बाकी तरीके जो हैं उनको देख के इस्तेमाल करें। अगर आपको लगता है कि ये उठा के बाहर करने वाली हैं, उठा के बाहर करें। This is how we deal with missing values. और मिसिंग वैल्यूज़ को जो मास्टर करेगा ना एक दफ़ा डील करना, बिलीव मी, वो एक अच्छा डेटा साइंटिस्ट बन सकता है, एक अच्छा machine learning इंजीनियर बन सकता है या बन सकती है, और एक अच्छा या अच्छी वो AI डेवलपर बन सकते हैं। It's up to you how to deal with these things. अगर आपने लाइक नहीं किया अभी तक, लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। अगर ਤੁਹਾਡੀ मर्जी नहीं करना, कम अज़ कम पढ़ते रहें। ठीक हो गया।